लगातार अपोजिशन के नेताओं के घरों पर छापेमारी क्यों की जा रही है? सवाल ये भी है कि BJP नेताओं के घर पर छापेमारी क्यों नहीं की जा रही है? क्या अपोजिशन के नेताओं को डराने की कोशिश है या फिर कोई और वजह? और बुजुर्ग लालू यादव को लगातार ED CBI के द्वारा क्यों परेशान किया जा रहा है? नमस्कार, मेरा नाम है NAVEEN KUMAR NANDAN और आप देख रहे हैं National Dastak. सोचिए, जब से नरेंद्र modi जी सत्ता में आए हैं 2014 में, जब वे प्रधानमंत्री बने थे, तब से देखा जा रहा है लगातार अपोजिशन के नेताओं के घरों पर छापेमारी हो रही है। ED, CBI, IT को लोग तोता बता रहे हैं। तोता इसलिए कह रहे हैं कि क्योंकि जहां पर BJP गवर्नमेंट कहती है इनके घर पर छापा मारना है, ED CBI वाले वहां पहुंच जाते हैं और वहां पर छापेमारी की कार्रवाई को शुरू कर देते हैं। आपने देखा किस तरीके से मनीष सिसोदिया के घर पर छापेमारी की गई और इसके बाद सिसोदिया को 26 फरवरी को पूछताछ के लिए सीबीआई हेडक्वार्टर में बुलाया गया। बाकायदा आठ घंटे तक पूछताछ भी की गई और इसके बाद शाम सात बजे सिसोदिया को गिरफ्तार कर लिया गया। दो बार, पूरे दो बार सीबीआई ने रिमांड भी मांगी और कोर्ट ने रिमांड भी दे दिया। पूछताछ हुई और इसके बाद सिसोदिया को 20 मार्च तक के लिए तिहाड़ जेल भेज दिया गया। कल शाम को खबर यही आई कि सिसोदिया को अब ED ने गिरफ्तार किया है। सिसोदिया जेल में बंद थे, वहां पर ED पहुंची, वहां पर दो राउंड पूछताछ भी हुई। कई घंटे तक पूछताछ होने के बाद सिसोदिया को तिहाड़ जेल से गिरफ्तार कर लिया गया। लेकिन अभी जो खबर आ रही है, अभी खबर आ रही कि तेजस्वी यादव को भी परेशान करने की कोशिश अब ED के द्वारा की जा रही, क्योंकि आपने देखा था बीते दिनों किस तरीके से सीबीआई की टीम पटना पहुंचती है और इसके बाद राबड़ी देवी के घर पर छापेमारी करती है। लालू यादव से दिल्ली में पूछताछ की जाती है, राबड़ी देवी से पूछताछ की जाती है। अपोजिशन जितने नेता हैं, यानी जिनका ताल्लुकात भारतीय जनता पार्टी से नहीं है, उन नेताओं को परेशान करने की कोशिश की जा रही है। मैं आपको खबर दिखा रहा हूं, लाइव हिंदुस्तान ने छापा है। ED ने अब तेजस्वी यादव पर कसा शिकंजा, लैंड फॉर जॉब मामले में दिल्ली वाले घर पर ED का छापा पड़ा हुआ है। आगे लिखता है हिंदुस्तान, रेलवे में लैंड फॉर जॉब मामले में बिहार के डिप्टी सीएम तेजस्वी यादव की मुश्किलें भी बढ़ गई हैं। प्रवर्तन निदेशालय यानी ED की टीम ने तेजस्वी के दिल्ली स्थित आवास पर छापेमारी की है। इसके अलावा आरजेडी सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव के कई करीबियों के ठिकाने पर दिल्ली और पटना में छापेमारी की जा रही है। ब्रेकिंग न्यूज है, लेटेस्ट न्यूज मैं आपको बता रहा हूं। आरजेडी के पूर्व विधायक अबू दोजाना के पटना स्थित आवास पर केंद्रीय एजेंसियां पहुंची हैं वहां पर छापेमारी करने के लिए। देखिए, भारत समाचार ने खबर छापी है। गाजियाबाद पूर्व एमएलसी जितेंद्र यादव के घर पर ED का छापा, लालू यादव के समधी हैं पूर्व एमएलसी जितेंद्र यादव। लालू यादव और लालू की बेटियों के घर पर भी छापा पड़ा है। दामाद राहुल के खाते से एक करोड़ का ट्रांजैक्शन हुआ था। राबड़ी यादव के खाते में ट्रांजैक्शन मामले की जांच हो रही है। दिल्ली एनसीआर और बिहार में ED की छापेमारी लगातार जारी है। लालू यादव के करीबी संबंधियों पर सुबह से लगातार रेड की जा रही है। अब आप बताइए, मैं आपसे पूछता हूं, कर्नाटक में BJP विधायक के बे, बेटे के पास जब आठ करोड़ रुपए नकद बरामद किए गए तो वहां पर क्या ED पहुंची? क्या वहां पर सीबीआई पहुंची? क्या वहां पर IT पहुंची? अगर नहीं पहुंची तो क्यों नहीं पहुंची? बड़ा सवाल है। जो जिन जिन नेताओं पर पूरा जिनका चिट्ठा बन जाता, पंपलेट बन जाता है, जब वे लोग CONGRESS में होते हैं, पोजीशन में होते हैं, तो भारतीय जनता पार्टी वाले कहते हैं देखिए नंबर एक का जो है कि गुंडा है, नंबर एक का भ्रष्टाचारी है। लेकिन जैसे वो व्यक्ति BJP में आता है पूरी तरीके से सही हो जाता, साफ हो जाता, दूध का धुला हो जाता है। तमाम कई लोगों को तो मुख्यमंत्री तक बनाया गया है। आप जाकर के गूगल कर लीजिएगा हेमंत शर्मा कौन है, जाकर पता कर लीजिएगा, आपको चीजें सारी पता हो जाएंगी। और देखिए किस तरीके से दैनिक भास्कर ने छापा है। पिछले साल मई और अगस्त में सीबीआई ने छापे मारे थे। सीबीआई ने मई 2022 में लालू, राबड़ी देवी, उनकी बेटियों मीसा भारती और हेमा यादव समेत सत्रह ठिकानों पर छापेमारी की थी। सीबीआई ने इस मामले में लालू यादव, राबड़ी देवी, मीसा यादव और हेमा यादव के अलावा नौकरी के बदले में कम कीमत पर जमीन देने वाले कुछ अयोग्य उम्मीदवारों समेत 16 लोगों पर एफआईआर दर्ज की गई थी। सीबीआई ने 24 अगस्त 2022 को एक बार फिर से आरजेडी नेताओं के यहाँ छापेमारी की थी। आपको जानना चाहिए कि इस मामले में छापेमारी हो रही है, ये लैंड फॉर जॉब स्कैम है क्या? लालू के रेल मंत्री यानी लालू यादव जो थे 2004 से लेकर के 2009 तक रेल मंत्री थे। रेल मंत्री रहते हुए लैंड फॉर जॉब स्कैम हुआ था। नौकरी के बदले जमीन लेने के घोटाले में लालू और उनके परिवार वालों पर रेलवे में नौकरी दिलाने के बदले जमीन लेने का आरोप है, यानी उन्होंने नौकरी दी थी और उसके बदले में उन्होंने जमीन लिया था। इस मामले में सीबीआई ने मई 2022 में लालू और उनके परिवार के सदस्यों पर भ्रष्टाचार का केस दर्ज किया था। सीबीआई के अनुसार इस तरह से लालू यादव के परिवार ने बिहार में एक लाख स्क्वायर फीट से ज्यादा जमीन महज 26 लाख रुपए में हासिल की थी, जबकि उस समय के सर्कल रेट के अनुसार जमीन की कीमत चार करोड़ उनतालीस लाख रुपए थी। खास बात यह है कि लैंड ट्रांसफर के ज़्यादातर केस में जमीन मालिक को कैश में भुगतान किया गया है। अब आप सोच लीजिए, कहा जा रहा है इस तरीके के आरोप लालू यादव पर लगाए जा रहे हैं। अब आप जब BJP नेताओं के यहाँ छापेमारी होती, हालांकि छापेमारी तो होती नहीं है, जब वहाँ की पुलिस गलती से कुछ पैसे बरामद कर लेती है करोड़ों में, तो वहाँ पर छापेमारी क्यों नहीं होती? अपने में बड़ा सवाल यही है। देखिए किस तरीके से अखिलेश यादव को परेशान किया गया, किस तरीके से अब लालू यादव को परेशान किया जा रहा है। modi सरकार ने CBI के जरिए किस तरीके से सिसोदिया के गर्दन पर अपना हाथ रख दिया, सिसोदिया गिरफ्तार कर लिया गया और खबरें आने लगी। देखिए अब केजरीवाल की गिरफ्तारी तय है, लेकिन आप चिंता मत कीजिए, 2024 में modi जी को चुनाव जीतना है। अभी के केसीआर की बेटी गिरफ्तार हुई है ना, तो अभी और तमाम लोग गिरफ्तार होंगे। और यही सरकार चाहती है, modi सरकार चाहती है 2024 में कैसे भी करके देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र modi बने। केसीआर के बारे में एक बड़ी जानकारी हाथ लगी है। दरअसल केसीआर जो है, जो भी अपोजिशन की पार्टियां हैं उनको फंड देने का काम करते हैं चंदा के रूप में, यानी अपोजिशन की पार्टियों को मजबूत किया जाए जिससे प्रधानमंत्री modi यानी जो एनडीए है, जो BJP है, ये लगातार कमजोर हो, क्योंकि सभी राजनीतिक पार्टियों के पास इतना धन नहीं होता, इतना रुपया नहीं होता कि वे लोग जो है कि फंड ला करके चुनाव लड़ सकें, क्योंकि फंड देने वाला कोई नहीं होता। केसीआर उनकी मदद करने का काम करते हैं, ये रिसोर्स बता रहे हैं, हमारे सूत्र बता रहे हैं। और इसीलिए जब टीआरएस, यानी पहले जो है कि टीआरएस थी जिसके चीफ केसीआर हैं, मुख्यमंत्री मुख्यमंत्री भी हैं, उन्होंने जब बीआरएस की, इसके बाद भारतीय जनता पार्टी को कड़ा झटका लग गया। BJP को लगा कि लगातार अब टीआरएस जगह बीआरएस हो गया, यानी राष्ट्रीय पार्टी बन गई है, और अब modi सरकार को केसीआर जो है चैलेंज करेंगे, टक्कर देंगे। और इसीलिए अब केसीआर की बेटी को भी गिरफ्तार किया गया है। और किस मामले में? जो दिल्ली का कथित शराब घोटाला है उस मामले में गिरफ्तार किया गया है। कई आरोपी गिरफ्तार किए गए थे, दोषी नहीं है, आरोपी हैं, इनको गिरफ्तार किया गया था, इनको कईयों को तो जमानत दे दी गई। और आज आज 10 मार्च है, CBI ने जिस तरीके से सिसोदिया गिरफ्तार किया था और आज उस मामले में सुनवाई होनी है और देखना होगा कि आज जो है कोर्ट क्या फैसला सुनाती है, क्या सिसोदिया को जमानत मिल पाता है या नहीं मिल पाता है, ये तो आज का वक्त बताएगा, आज का पूरा दिन बताएगा, क्योंकि लगातार हम लोग खबर को फॉलो कर रहे हैं। लेकिन जिस तरीके से अपोजिशन नेताओं को बलि का बकरा बनाया जा रहा है, क्या ये ठीक है या फिर ठीक नहीं है? या 2024 जीतने के लिए एक बड़ी प्लानिंग BJP द्वारा किया जा रहा है जिसमें ED, CBI और IT के लोग मदद कर रहे हैं। आप लोग अपनी राय में कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा, क्योंकि ऐसी खबरों को टीवी और अखबार वाले नहीं दिखाते। धन्यवाद।
National Dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो National Dastak को SUBSCRIBE करने के लिए रेड कलर के SUBSCRIBE बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। National Dastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।